नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Examstore. जी हाँ दोस्तों, तो JEE Main के रिजल्ट का बात तो मैं सुबह वाले वीडियो में बता चुका हूँ। अब कट ऑफ के बारे में डिस्कस करने वाले इस वीडियो में। तो जी हाँ दोस्तों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों ये जो खबर आ रही है JEE Main रिजल्ट की कट ऑफ के बारे में आ रही है, इसी सप्ताह में जारी हो सकता है JEE Mains के रिजल्ट और कट ऑफ। तो चलिए कट ऑफ के बारे में भी हम लोग जानकारी लेते हैं। और आप लोग का अभी जेईई एडवांस का जो एग्ज़ाम होने वाला था तेईस सितंबर को, उसको टाल के सत्ताईस सितंबर कर दिया गया है। इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने बनाया, अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा तो जाके देख सकते हो दोस्तों। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, लेट्स चेक इट. तो फ्रेंड ये जो खबर आई हुई देखिए सेवन सितंबर 2020 दो बज के चौवन मिनट पे आई हुई है। JEE Main result cut off date, JEE Main 2020 का रिजल्ट संभव है कि 11 सितंबर 2020 को घोषित कर दिया जाए। National testing agency JEE Main 2020 के साथ JEE Main का cutoff marks भी जारी कर सकता है। JEE Main, JEE Main में 2020 ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन मेन की परीक्षा 1 से 6 सितंबर 2020 तक आयोजित की गई थी। इसका आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए और एनटीए द्वारा किया गया। अब JEE Main 2020 का रिजल्ट घोषित किया जाना है। उम्मीद है कि JEE Main 2020 का रिजल्ट 11 सितंबर 2020 को जारी किया जाएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के मुताबिक एनटीए JEE Main रिजल्ट के साथ इसका cutoff marks भी जारी कर सकता है। क्या होता है JEE Mains 2020 का cutoff marks? तो JEE Main cutoff marks 2020 वह न्यूनतम क्वालिफाइंग अंक जिस पर पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट में सीट आवंटित की जाए, यानी कि जो वो कम से कम मार्क्स जिससे आपको क्या हो सके, पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट में आपकी सीट जो है कंफर्म हो सके। JEE Main 2020 की परीक्षा में शामिल होने वाले सभी स्टूडेंट को उनके द्वारा प्राप्त किए गए अंकों के आधार पर कट ऑफ का निर्धारण किया जाता है। स्टूडेंट के अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है। इसी लिस्ट से संस्थानों में उपलब्ध सीटों के अनुपात में cutoff marks तय किया जाता है। इस कट ऑफ को तैयार करते समय शैक्षणिक योग्यता में प्राप्त अंकों का विचार किया जाता है। जब JEE Main 2020 का रिजल्ट एक बार घोषित हो जाता है तो उसके बाद इस रिजल्ट में जो कैंडिडेट cutoff marks वो प्राप्त करते हैं वो जोसा काउंसलिंग के लिए अप्लाई करने के बाद टॉप के ढाई लाख स्टूडेंट जिन्होंने JEE Main 2020 की परीक्षा क्वालिफाई की है या जेईई एडवांस 2020 के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जेईई एडवांस 2020 में सफल होने वाले स्टूडेंटों को देश के आईआईटी संस्थानों में प्रवेश दिया जाता है। जेईई एडवांस की परीक्षा देखिए मैंने आपको बताया था इसके प्रीवियस वीडियो में, यानी जेईई एडवांस की परीक्षा 27 सितंबर 2020 को आयोजित की जाएगी। जेईई एडवांस परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन 12 सितंबर से शुरू किया जाएगा। विदेश में रहने वालों के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आरंभ करने की तिथि 5 सितंबर 2020 है। जेईई एडवांस की महत्वपूर्ण तारीखें तो JEE Main 2020 से कंप्यूटर बेस्ड की तारीख जो एक से छः सितंबर, रिजल्ट घोषित जो होगी ग्यारह सितंबर को, रजिस्ट्रेशन जो एडवांस के लिए प्रारंभ होगा बारह सितंबर और इसकी परीक्षा की तारीख है सत्ताईस सितंबर। जे एडवांस का रिजल्ट आएगा पाँच अक्टूबर 2020। आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड का जो टेस्ट होगा वो ग्यारह अक्टूबर को होगा और इसका रिजल्ट जब आएगा ग्यारह अक्टूबर 2020 को ही आर्किटेक्चर एप्टीट्यूड टेस्ट का। और सीट एलोकेशन की जो प्रक्रिया है छः अक्टूबर और प्रक्रिया जो सीट एलोकेशन की प्रक्रिया खत्म होगी नौ नवंबर। तो दोस्तों ये रहा ओवरऑल न्यूज़ जो मैंने आपके साथ शेयर किया। Examstore हमेशा लगातार प्रयास करता है कि आपको Latest update update मिलता रहे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।